चोपड़ाई जो किसने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे बचो NMC ने 12 जून 23 को MBBS बैज 23-24 के लिए जो करिकुलम जारी किया था उस करिकुलम को विड्रोल कर लिया है और अभी सैम वही करिकुलम पब्लिक कोमेंट्स के लिए रखा गया है यानि कि किसी भी कंडिडेट्स को इसके बारे में अगर कोमेंट्स करना है तो वो कोमेंट्स.ugregulations at the rate of NMC.in पर MS Word format में या फिर Machine Readable format PDF format में भेज सकते हैं 30 दिन के अंदर अंदर यानि कि 23 जुलाई तक कोमेंट्स भेज सकते हैं तो इसको देखने के लिए वैसे जो क्या करिकुलम था उसका मैंने पहले भी वीडियो बनाया था लेकिन देखने के लिए NMC की वेबसाइट पर ये पुरा का पुरा सर्कुलर करिकुलम पढ़ा है तो आप इसको देख सकते हैं इसमें जो MBBS के 4th Years के सारे सब्जेक्ट्स वगरा कौन सा सब्जेक्ट किस टाइम के लिए होगा उसमें क्या उसकी स्किल्स रहेंगी और उसका ड्यूरेशन क्या रहेगा ये सारा का सारा इस ड्राप्ट में दिया है तो ये फिलाल ड्राप्ट है और इसके बाद में 30 Days के कोमेंट्स के बाद में इसको रूल में Change कर दिया जाएगा रूल बना दिया जाएगा इसका जो पहले वाला जो रूल था वो अभी विड्रोल कर लिया गया है और ये अभी ड्राप्ट तेयार किया गया है इसके अंदर अगर कोई comments होंगे और उन comments को अगर consider करता है NMC तो फिर जो consider किया हुआ regulation है वो जारी किया जाएगा इसमें सभी subjects के बारे में बताया गया है साथ में इसमें duration भी दिया गया है कि कौन से subjects में कितने हावर्स का program होगा practical कितने हावर्स का होगा theory कितने हावर्स का होगा तो इस परकार से ये पूरा का पूरा इसमें distribution किया गया है इसमें सासाथ एक program भी दिया गया है जिसमें ये बताया गया है कि 23-24 batch कब से start होना है, कौन सी date से start होना है और उसका next exam कब होगा ये सारा का सारा schedule इसमें दिया गया है तो ये जो 23-22 batch है अगस्त 1st से start होने जा रहा है ये इसमें clear दिया गया है इसमें 1st अगस्त 23 से ये batch start हो जाएगा और इसमें जो next exam होगा वो 28 में January मन्त में होगा और जो next 2 होगा वो next 2 जोन में होगा इसमें तो ये सारा का सारा curriculum इसके अंदर दिया गया है कौन सा professional कितने मन्त का होगा जैसे 1st professional 12 मन्त का होगा 2nd भी 12 का होगा और 3rd भी 12 का होगा और जो 3rd का part 2 है वो 18 मन्त का होगा इसमें तो ये सारा का सारा इसमें public comments के लिए अभी दिया गया है और इसमें जो भी सुजाओ होंगे अगर accept होंगे तो इसके बाद में उसमें change करक फिर ये rule and regulation बन जाएगा 23 के लिए तो ये जानकारी थी इसके बारे में जो 23 के लिए करिकुलम है उसके बारे में आप इसको एक बार करिकुलम को पढ़ लें आपके भी कोई सुजाओ है तो आप NMC को लिख सकते हैं तो ये जानकारी थी मिलेंगे नए update के साथ में नए वी सारी information मिलेगी और जो MBBS कर रहे हैं स्टुडेंट उसके related सारी information इस channel पर मिलेगी तो मिलेंगे नए update के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैखिंगे